हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Jamia Millia Islamia के course code B twenty eight B A honours Turkish language and literature के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप इस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसके लिए क्या Eligibility क्राइटेरिया है ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। कौन सा टेस्ट देना कंपलसरी ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और क्या कट ऑफ एक्सपेक्टेड रह सकती है ये भी हम इस वीडियोज़ में जो है बात करेंगे। सबसे पहले चीज़, अगर आप इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो CUET में आपको जनरल टेस्ट चूज़ करना ही पड़ेगा। देखिए 2022 का ये Eligibility क्राइटेरिया था, 2023 में भी Eligibility क्राइटेरिया में कोई चेंज नहीं होगा, लेकिन जहां तक हो सकता है इसमें लैंग्वेज ऐड हो जाए, इंग्लिश अगर ऐड होगा तो मैं आपको अपडेट करूंगा, लेकिन अभी के लिए यही अपडेट है कि आपको जनरल टेस्ट देना कंपलसरी है। पहला तो ये Eligibility क्राइटेरिया। दूसरा, आपके क्लास ट्वेल्थ में कम से कम 50% मार्क्स होने चाहिए। अब ये कहाँ लिखा है, चलिए मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ ताकि आपको एटलीस्ट ये पता हो कि आपको Eligibility क्राइटेरिया क्या और कोई Eligibility क्राइटेरिया नहीं। उसके बाद हम बाकी चीज़ों की बात करते हैं। यहाँ पर देखिए सारी चीज़ों का लिखा होता है कि किस सब्जेक्ट्स का, यहाँ पे आपको देख लेना है। पहले B A honours Turkish language and literature का कहाँ पर हैगा, ठीक है, मैं आपको अभी यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। पेज नंबर भी आपको मैं यहाँ बता दूंगा। ये प्रोस्पेक्टस आप जो है डाउनलोड कर लीजिएगा, जामिया के साइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं और आप हमारे टेलीग्राम पेज से भी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे बी एल एल बी आ गए, B honours Hindi, B honours Korean language, सारा इसी में मिलेगा। तो इसमें आपको जो है आराम से अच्छे से देख लेना है कहाँ पर आपको जो Eligibility क्राइटेरिया का यहाँ पे दिया हुआ है। ये रहा बी ऑनर्स, तो यहाँ पे देखिए सीनियर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट और an equivalent examination with not less than 50% marks. तो यानी आपके क्लास ट्वेल्थ में कितने 50% मार्क्स होने चाहिए, ये भी एक Eligibility क्राइटेरिया है। अब कट ऑफ एक्सपेक्टेड क्या रह सकती है, देखिए इस बार जो है कट ऑफ काफ़ी हाई थी, इस बार कट ऑफ जो है काफ़ी हाई थी। तो अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आप 250 प्लस का जो है टारगेट लेके चलिएगा, जनरल टेस्ट ही अगर होता है तो, ठीक है, क्योंकि उसमें क्वेश्चंस कितने अटेम्प्ट करने थे, 60 क्वेश्चंस, और एक क्वेश्चंस 5 मार्क्स का था तो टोटल 300 मार्क्स का हुआ। तो ये मान के चलिए कि आपको अच्छा खासा स्कोर करना है। और अगर आपकी रिजर्वेशन कैटेगरी है Muslim, Muslim women, OBC, PWD category, तो आपको इसमें जो है 10 टू 15 मार्क्स का कम, कम मान के चलिए उस पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन कोशिश करनी है आपको अच्छा खासा स्कोर करना है। बाकी टाइम टू टाइम आपको अपडेट किया जाएगा जो भी अपडेट आएगा। Thank you.